आज अमित और संजय को बाजार जाना है। कागस के कुछ टुकडे कंगे से चिपक गए। उसने कंगा हिलाया लेकिन कुछ ही टुकडे नीचे गिरे। कुछ अभी भी इससे चिपके रहे। उसने संजय से पूछा कि कागस के टुकडे कंगे से क्यों चिपक गए। संजे ने बताया कि ऐसा आवेशों के आकर्शन के कारण होता है। जब तुमने बालों में कंखा किया, तो कंखा रगडने के कारण आवेशित हो गया। जब कंखे को कागस के निकट लाया गया, तो कागस पर विप्रीत आवेश बन गया। और वे दोनों एक दूसरी की ओर आ वैद्धुत आवेश तथा शेत्रों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। वैद्धुत आवेश को परिभाशित करना। चालकों एवं विद्धत रोधियों को परिभाशित करना, प्रेरण द्वारा आविशन के पारे में जानना, विद्धत आवेश के मूल कुणों को समझना, कुलों के नियम को परिभाशित करना, भहुलावेशों के बीच बलों की करना करना, विद्ध क्षेत्र को परिभाशित करना विद्ध क्षेत्र रेखाएं खींचना विद्ध फ्लक्स तथा विद्ध दुईत्रुव के बारे में जानना एक समान वहे क्षेत्र में दुईत्रुव का विशलेशन करना संतत आवेश विद्रण की गणना करना गौस के नियम तथा इसके अनुप्रयोगों को परिभाशित करना वैत्युत आवेश आवेश दो प्रकार के होते हैं धनात्मक आवेश यानि धनावेश तथा रणात्मक आवेश यानि रणावेश सामान आवेश एक दूसरे को प्रती कर्शित तथा विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्शित करते हैं यदि कांच की दो छड़ों को रेशम के कपड़े से रगडने के बाद एक दूसरे के निकट लाया जाए तो वे एक दूसरे को प्रती कर्शित करती हैं यदि प्लास्टिक की दो छड़ों को रेशम के कपड़े से रगडने के बार एक दूसरे के निकट लाया जाए तो वे एक दूसरे को प्रती करशित करती है विद्धावेश एक अधिशराशी है आवेश का SI मात्रक कूलॉम होता है प्रतेक उदासीन वस्तु में इलेक्ट्रोनों एवं प्रोट्रोनों की संख्या बराबर होती है जब इलेक्ट्रोनों एवं प्रोट्रोनों की संख्या बराबर नहीं होती तो वस्तु में एक नेट धनावेश या रणावेश होता है। तो वस्तु में एक नेट धनावेश रणावेश रणावेश होता है। प्रतेक परमाणू से अलग होने वाले इलेक्ट्रोनों की सही संख्या पदार्थ की प्रकृती पर निर्भर करती है। विद्धुत रोधी ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें होकर विद्धुत आवेश का प्रवह नहीं होने पाता। अच्छे विद्धुत रोधियों के उधारणों में रबर, लकडी, काज और अबरक शामिल हैं। विद्धुत रोधी में मुक्त इलेक्ट्रोन नहीं होते। सभी इलेक्ट्रोन अपने मात्र परमाणों से बंधे रहते हैं और आवेश का चालन संभव नहीं होता। प्रेरण द्वारा आवेशन किसी वस्तु को किसी दूसरी आवेशित वस्तु से इस परशिक कराए बिना एक नेट विद्ध आवेश प्रदान करने की प्रक्रिया प्रेरण द्वारा आवेशन कहलाती है। जब किसी चालक को किसी चालत दार द्वारा प्रित्वी से संयोजित किया जाता है तो इसे भू संपर के कहा जाता है। आईए इस परिघटना को समझनी के लिए एक उधारन देखें। एक रिणावेशित छड को एक वियुक्त अनावेशित गोले के निकट लाएं। परिणाम सरूप गोले का वो भाग धनावेशित हो जाता है जो छड के निकट तम होता है। तथा वो भाग रिणावेशित हो जाता है जो सबसे दूर होता है। भूज संपर्क गण, तार को गोले से संयोजित करें. कुछ इलेक्ट्रॉन अब गोले से निकल कर भूमी में चले जाएंगे. भूमी से संपर्क हटा दें. चालक गोले में प्रेरित धनावेश का आधिक के रह जाता है. रबर की छड़ को हटा दें. चालक कोले में अप्नेट धनावेश रह जाता है. वैदुत आवेश के मूल कुण योचिता किसी निकाय का कुलावेश, निकाय के विभिन भागों पर वित्रित सभी प्रतक आवेशों का बीजिय योग होता है. उधरन के लिए चार आवेशों, दो कुलाव, माइनस पांच कुलाव, माइनस चै कुलाव और चार कुलाव वाले एक निकाय का कुलावेश, माइनस पांच कुलाव होता है. आवेश का सनक्छन वियुक्त निकाय का कुलावेश किसी भी प्रक्रिया के दोरान नियतांक रहता है। आवेश को एक से अन्य निकाय में इस्थानांतरित किया जा सकता है। लेकिन इसे स्रिजत या नश्ट नहीं किया जा सकता। उधारन के लिए आवेश का भू संपरकर्ण, क्वान्टमी कर्ण, किसी आवेशित वस्तु का कुलावेश, आवेश की निश्चित सबसे छोटी राशी E का पूनां की गुणज होता है। मुक्त आवेश की सबसे छोटी राशी E, जिसे खोजा गया एक इलेक्टॉन या प्रोटॉन पर आवेश है, जिसका परिमाण एक तशम्राव 60 गुणे 10 की घात माइनस 19 कूलॉम होता है। किसी वस्तो पर कोई आवेश Q, सदेव Q बराबर N A के रूप में व्यक्त किया जाता है, जहां N एक पूनांख है। कूलॉम का नियम एक बिंदू आवेश द्वारा अन्य बिंदू आवेश पर लगाय जाने वाले विद्धत बल का परिमाण, आवेशों के परिमाणों के गुणन फल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत क्रमानुपाती होता है। यह बल दोनों आवेशों को बिलाने वाली रेखा के अनुदिश निर्देशित होता है। दो बिंदू आवेशों के बीच तथा आर दूरी से प्रतक बल का परिमाण एफ गणितिये रूप से निम्निवत व्यक्त किया जा सकता है। एफ पराबर के गुणे मोड क्यू एक गुणे मोड क्यू दो बटे आर वर्ग। यहां के आनुपातिकता नियतांक है। निर्वात के लिए तथा एस आई प्रणाली में कूलॉम का नियम निवन प्रकार का होता है। एफ पराबर एक बटे चार पाई, एपसिलोन नौट गुणे मोड क्यू एक गुणे मोड क्यू दो बटे आर वर्ग। बहुल आवेशों के बीच भल। अध्यारोपन का सिध्धांत आवेशों के किसी निगाई के लिए किसी विशेश आवेश पर कुल बल इस पर अन्य सभी आवेशों त्वारा लगाई जाने वाले प्रतक कुलॉम बलों का सदिश योग होता है। कि नहीं दो आवेशों के बीच बल अन्य आवेशों की उपस्तिती से अब प्रभावित रहते हैं। अन आवेशों की प्रानाली के लिए Q1, Q2, Q3 और इसी प्रकार QN तक आवेश Q1 पर कुल बल F अन्य सभी आवेशों Q2, Q3, Q4 तथा इसी प्रकार QN तक होता है। F1 पराबर F12 प्लस F13 प्लस F14 तथा इसी प्रकार F1N तक इस समय करण को निम्ड रूप में लिखा जा सकता है। F1 बराबर I बराबर 2 से I बराबर N तक का योग बराबर 1 बटे 4 पाई, Epsilon 0 गुणे Q1, Q3 बटे R1I गुणे R1I कैप उधारण आए कुलोम के नियम का एक उधारण देखें। दिये गए चित्र में केंद्री आवेश पर बल ग्याद करें। आए इसका हल देखें। माना F1 बल का परिमान है, जिससे आवेश Q2, Q1 की ओर आकरशित है। F बराबर 1 बटे 4 पाई, Epsilon 0 कुणे Q1, Q2 बटे R पर्ग। इस समीकरण में मान रखने पर हम बाते हैं कि F1 बराबर 45 कुणे 10 की खाथ माइनस 3 न्यूटन, जो 0.45 न्यूटन है। F2 बल का परिमान है, जिससे Q2, Q3 की ओर आकरशित है। उप्रोक्त समीकरण में मानों को रखने पर हम बाते हैं कि F2 बराबर 16.875 गुणे 10 की खाथ माइनस 3 न्यूटन, जो 0.169 न्यूटन है। Q2 द्वारा अनुभाव किया जाने वाला नेटपल F Q1 की ओर निर्देशित है, तथा निम्न रूप में व्यक्त है। F बराबर F1 माइनस F2 बराबर 0.045 माइनस 0.0169 न्यूटन, जो 0.0281 न्यूटन के बराबर है। विद्वत क्षेत्र आवेश या आवेशों के निकाई के परिताह एक दिक स्थान होता है, जिसमें अन्ने आवेशितकन, स्थिर वैद्वत बलों का अनुभाव करते हैं। यह क्षेत्र विद्वत क्षेत्र कहलाता है। एक बिंदू पर विद्वत क्षेत्र E को उस बिंदू पर इस्थित एक छोटे धनात्मक परिक्षन आवेश Q0 त्वारा अनुभाव किये जाने वाले विद्वत बल F के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो आवेश से विभाजित होता है, E बराबर F बटे Q0, विद्वत क्षेत्र E एक सतिश है, जिसकी दिशा धनात्मक परिक्षन आवेश पर बल F के समान होती है, विद्वत क्षेत्र का SI मातरक न्यूटन प्रती कूलाउम होता है, एक बिंदू पर विद्वत क्षेत्र निम्ननुसार व्य बिंदू आवेशों के समों के कारण विद्वत क्षेत्र की गणना करने पर अध्यारोपन सिध्धान्त प्रयुक्त होता है, E बराबर E1 प्लस E2 प्लस E3 और इसी प्रकार E N तक, इस समीकरण को निम्ननुसार लिखा जा सकता है, E बराबर योग, I बराबर एक से एक का N बटे चार पाई एपसिलोन नौट कुणे QI बटे आर्पी आई वर्ग गुणे आर्पी आई कैप विद्धिक्षेत्र रेखाएं सदेव धनावेश पर आरंब होती हैं, तथा रिणावेश पर या एकल आवेश की इस्तिती में अनंत पर समाप्त होती हैं। धनावेश से निकलने वाली या रिनावेश तक पहुचने वाली चित्र रेखाओं की संख्या आवेश के परिमाण के समानुपाती होती है। कोई भी दू क्षित्र रेखाएं परस पर प्रतिछेद नहीं करती। क्षेत्र रेखाओं की आपेक्षिक निकटता विविद स्थानों में विद्धुत क्षेत्र की आपेक्षिक प्रबलता को इंगित करती हैं. विद्धुत फ्लक्स E में टुबोई गए S क्षेत्र भलवाले समतल प्रिष्ट के लिए विद्धुत फ्लक्स निम्नवत परिभाशित है फाई E पराबर E S क्रॉस थीटा जहां E प्रिष्ट के अभी लंबवत है थीटा पराबर 0 टिक्री तथा फाई E पराबर E S. एक अदिक्तमान है इस इस्तिती में प्रिष्ट से कुजरने वाली क्षेत्र रइखाउंं की अदिक्तम संक्या होगी जहां E प्रिष्ट के समांतल है थीटा पराबर 95 लिए और 5E पराबर 0 है। ऐसी स्थिती में प्रिष्ट से कोई क्षित्र रेखा नहीं कुजरेगी सामाने विदुत क्षित्र में निमगन यात्रिचिक बंद प्रिष्ट के लिए वैदुत फ्लक्स E cos theta के प्रिष्ट पर पूर्ण सांखिक के रूप में परिभाशित किया जाता है वैदुत फ्लक्स का SI मात्रक न्यूटन मीटर वर्ग प्रतिकूलॉम होता है वैदुत दुईत्रोव समान परिमान किंदु विप्रीत चिन्हों वाले तथा दो ए दूरी से प्रतक दो बिंदू आवेशों माइनस क्यू तथा प्लस क्यू का युक्म वैदुत दुईत्रोव कहलाता है दोनों आवेशों माइनस Q और प्लस Q को मिलाने वाली रेखा दुईधरुव अक्ष कहलाती है एक विद्धत दुईधरुव का विद्धत दुईधरुव आखुन P आवेश माइनस Q से आवेश प्लस Q के और इंगित सदिश होता है जिसका परिमाण आवेश Q तथा आवेशों के बीच की दूरी दो एक एक गुणन फल के बराबर होता है P बराबर दो कैप P कैप एक समान वाहे क्षेतर में दुईधरुव एक समान विद्धत क्षेतर E में रखे एक दुईधरुव पर विचार करें जिसका दुईधरुव आखुन P E के साथ एक कौण थीटा बनाता है इसलिए प्लस Q पर बल Q E है तथा आवेश माइनस Q पर माइनस Q E है चूंकि बल समान तथा प्रती समानतर हैं इसलिए दुईधरुव पर नेट बल शून है हालाकि दोनों बल Q E और माइनस Q E एक युगम बनाते हैं बलागून का परिमान बराबर प्रतेक बल का परिमान गुणे युगम की भुजा इस समीकरण को निम्नवत लिखा जा सकता है टाउ पराबर P तथा E का तिरियक गुणन फल संतत आवेश वितरण आवेश वितरण के कारण बिंदु आवेश Q पर विद्धपल आवेश वितरण को संतत मानते हुए सुविधा पूर्वक परिकलित किया जा सकता है परिकलन प्रक्रिया आवेश वितरण को सोक्ष्म अवियवों में विभाजित करें ऐसे एक अवियव D Q के कारण आवेश Q पर बल ग्यात करें इसे बिंदु आवेश मानते हुए आवेश क्यों पर परिडामी बल आवेश वित्रण के समस्त अन्य आवेश अव्यवों के क्षेत्रिय योगदानों के एकिक करण द्वारा प्राप्त किया जाता है रेकिक आवेश घनत्व लेम्टा इस पत्का उप्योग तब किया जाता है जब संतत आवेश वित्रण एक रेखा के अनुदिश होता है और रेखा की प्रतियकाई लंबाई कुल आवेश के रूप में परिभाशित की जाती है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रतिमीटर होता है प्रिष्टिये आवेश घनत्व यानि सिग्मा इस पत्का उप्योग तब किया जाता है जब संतत आवेश वित्रण एक प्रिष्ट पर होता है और प्रिष्ट के प्रति इकाई चेद्रफल के रूप में परिभाशित किया जाता है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रतिमीटर वर्ग होता है आईतनी आवेश घनत्व रो इस पत्का उप्योग तब किया जाता है जब संतत आवेश वित्रण एक त्री विमिय प्रदेश में होता है और प्रदेश के प्रति इकाई आईतन कुलावेश के रूप में परिभाशित किय जाता है इसका SI मात्रक कुलॉम प्रति घनमीटर होता है गाउस का नियम गाउस का प्रमय एक गाउसियन प्रिष्ट से वेद्धित फ्लक्स फाई ए एपसिलोन नौड द्वारा विभाजित प्रिष्ट मुक्त दिक स्थान की असमवाहकता द्वारा परिबध नेट आवेश क्यों के बराबर होता है गाउस का प्रमय एक बंद प्रिष्ट के अंदर आवेश की करना करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है यदि प्रिष्ट पर समस्त बिंदूं के लिए ये क्यात हो गाउस के नियम के अनुप्रयोग अनन्त लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के कारण विद्ध ग्षेत्र गाउसियन प्रिष्ट के रूप में हम आर त्रिज्या और एल लंबाई का एक बिलनाकार प्रिष्ट चुनते हैं जिसके अक्षितार के अनुदिश है यदि तार का रहकिक आवेश घनत्व लेम्डा है तो गाउसियन प्रिष्ट में आवेश एल लेम्डा होगा हम जानते हैं कि phi e बराबर e.ds के बंद प्रिष्ट पर समाकलन जो e तथा 2πr l के गुणन फल के बराबर है यहाँ 2πr l बेलन के वक्र प्रिष्ट का क्षेत्र फल है गाउस के प्रमय के अनुसार हम पाते हैं कि तार से अरिये दूरी आर पर किसी बिंदू पर विद्धिक्षेत्र लेमडा बटे 2πr epsilon not के बराबर होता है एक समान आवेशित अनन्त सम्तल चादर के कारण विद्धिक्षेत्र गाउसियन प्रिष्ट के रूप में हम अनुप्रस्त क्षेत्र A और चादर के अभी लंबवत अक्ष के साथ उचाई दो आर वाले एक वृत्तिय बेलन पर विचार करते हैं यदि सिग्मा चादर का प्रिष्टिय आवेश घनत्व है तो गाउसियन प्रिष्ट द्वारा परिबध आवेश L सिग्मा होगा हम जानते हैं कि फाई E बराबर E.ds के बंद प्रिष्ट पर समाकलन जो दो A और E के गुडन फल के बराबर है गाउस का प्रमे के अनुसार हम पाते हैं कि तार से अरिये दूरी आर पर किसी बिंदु पर विद्ध क्षेत्र सिग्मा बटे दो Epsilon नौट के पराबर होता है एक समान आवेशित पतले गोलिये खोल के कारण विद्ध क्षेत्र आर त्रिज्या वाले गोले के के गिंद से आर दूरी परिस्थित बिंदु पर विद्ध क्षेत्र ग्यात करने के लिए हम आर त्रिज्या वाला एक गोलिये काउसियन प्रिष्ट चुनते हैं जो आवेश निम्ननुसार होगा Q बराबर 4 बटे 3 पाई आर घन और रोका कुडन फल स्थिती एक ठोज गोले के बाहर बिंदूं के लिए आर बड़ा है कैपिटल आर से ठोज गोले के केंद्र से आर दूरी पर इस्थित किसी बिंदू पर विद्धत क्षेत्र एक बटे 4 पाई एपसिलोन नौट कुणे Q बटे आर वर्ग के बराबर होता है स्थिती दो ठोज गोले के अंदर बिंदूं के लिए आर छोटा है कैपिटल आर से ठोज गोले के केंद्र से आर दूरी परिस्थित किसी बिंदू पर विद्ध क्षेत्र एक बटे 4 पाई एपसिलोन नौट कुणे आर क्यू बटे आर घन के बराबर होता है क्या आप जानते हैं रगडने पर कम कारे फलन वाले निकाई से इलेक्ट्रोन मुक्त होते हैं और वो धनाफेशित हो जाता है उच्चतर कारे फलन वाला निकाई इलेक्ट्रोन प्राब्द करके रणावेशित हो जाता है पॉजिट्रोन एक कण है जिसका द्रवेमान इलेक्ट्रोन के समान होता है पॉजिट्रोन पर इलेक्ट्रोन पर रणावेश के समान परिमान का धनावेश होता है कुछ समय पहले एक बटे तीन इ तथा दो बटे तीन इ आवेश के कड़ों की उपस्थिती अभी ग्रिहित की गई है। ये कन कौर्क कहलाते हैं। सारांज आए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्शित तथा विप्रीत आवेश एक दूसरे को आकर्शित करते हैं। किसी वस्तु को किसी दूसरी आवेशित वस्तु से सपर्शिक कराय बिना एक नेट विद्यत आवेश प्रदान करने की प्रक्रिया प्रेरन द्वारा आवेशन कहलाती है। किसी आवेशित वस्तू का कुलावेश आवेश की निश्चित सबसे छोटी राशी ई का पूना की गुणच होता है। किसी आवेशित वस्तू के अनुदेश निर्देशित होता है। किसी आवेशित वस्तू की उपस्तिती से अप्रभावित रहते हैं। यह क्षेत्र विद्ध क्षेत्र कहलाता है। एक गाउसियन प्रिष्ट से वैद्ध फ्लक्स मुक्त दिक स्थान की विद्ध शीलता द्वारा विभाजित प्रिष्ट द्वारा परिबध नेट आवेश के बराबर होता है। झाल